नमस्कार दोस्तों, आप लोग का Ram study channel में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि AIRFORCE में इस बार VACANCY जरूर INCREASE क्यों होगा, मतलब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ उसके रिगार्डिंग बात करने वाले हैं PROOF के साथ। और जो पीएसएल जो है वो अभी अभी आया था थर्टी फर्स्ट मई को, थर्टी फर्स्ट मई को आप लोग का पीएसएल आया था साढ़े दस बजे के करीब में। उसमें जो है सबका नाम अपेयर हुआ था जो जो क्वालिफाइड किए थे फेज सेकेंड, ठीक है, क्योंकि पीएसएल में जो है एक नंबर भी INCREASE नहीं हुआ था। तो क्या ऐसा रीज़न है कि AIRFORCE वालों ने जो है सब के सब कैंडिडेट को जो है पीएसएल लिस्ट में लिया गया है, क्यों लिया गया है उसके ऊपर बात करेंगे हम लोग। और इस बार जो है सबका ज्वाइनिंग कैसे हो सकता है उसके ऊपर बात करेंगे और AIRFORCE के EXAM DATE के बारे में बात करेंगे, ठीक है। उससे पहले इस वीडियो का मोटिवेशन है कि आपके पास एक ऐसा लक्ष्य जरूर होना चाहिए जो रोज़ सुबह आपको बिस्तर से उठने पर मजबूर कर दे, ठीक है। तो इसका मतलब I hope समझ गए होंगे आप लोग। अब आते हैं हम लोग मेन क्राइटेरिया पर जिसके, जिसके लिए वीडियो बनाया गया है कि AIRFORCE में इस बार VACANCY जरूर क्यों INCREASE होगा। देखिए सबसे पहले एक मिनट, इस बार जो है देखिए पिछली बार जो है प्रीवियस ईयर के अगर, अगर हम लोग बात करें लास्ट वन के जीरो वन इनटेक के लिए, तो उसमें जो है उसमें जो कैंडिडेट पीएसएल में क्वालिफाइड कैंडिडेट थे वो, वो थे उन, उन थर्टी नाइन हंड्रेड कैंडिडेट थे, ठीक है, थर्टी नाइन हंड्रेड कैंडिडेट थे। बट this time इस बार जो है जो कैंडिडेट लिया गया है वो लिया गया है four three eight two candidate, ठीक है, four three eight two candidate को लिया गया है, फिट और अनफिट लेके बोल रहा हूँ, अनफिट और फिट लेके बोल रहा हूँ, ये दोनों मिक्स है ये, ठीक है। तो इतना ज़्यादा क्यों उसमें लिया गया है उसके पीछे रीज़न समझ में नहीं आ रहा है, उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे कि क्यों इतने कैंडिडेट को जो है एक्स्ट्रा लिया गया है इसमें, ठीक है। अब आते हैं हम लोग जो है मेन कि VACANCY क्यों INCREASE हुआ। देखिए सबसे पहले जो है यही सबसे बड़ा रीज़न है कि जो पीएसएल लिस्ट है, हर बार जो है पीएसएल लिस्ट आता था तो उसमें एक या नौ, दो नंबर INCREASE करके INCREASE होता था ताकि बच्चे जो है कुछ कैंडिडेट को उसमें से हटाया जा सके, ठीक है। लेकिन इस बार जो है एक भी कैंडिडेट को जो है हटाया नहीं गया है। इसका मतलब ये हुआ कि वो लोग चाहते हैं कि सारे के सारे कैंडिडेट को लिया जाए, ठीक है, सारे के सारे कैंडिडेट को लिया जाए इस बार इनरोलमेंट लिस्ट में। क्यों चाहते हैं वो लोग? क्योंकि उसका मेन रीज़न ये है कि देखिए कोविड नाइन्टीन चल रहा है, पता नहीं अगली VACANCY का फॉर्म आएगा कि नहीं आएगा। क्यों नहीं आ सकता है, क्यों नहीं आएगा? क्योंकि देखिए क्यों नहीं आएगा, मैं बता रहा हूँ क्यों नहीं आएगा, कि अगर कोरोना वायरस ऐसे चलता रहा तो पहली बात तो अभी जो एग्ज़ाम पोस्टपोन हो रहा है बार बार, वही एग्ज़ाम नहीं हो पा रहा है इन लोगों का, वही एग्ज़ाम नहीं ले पा रहे हैं, तो जो अगली VACANCY होगा उसका कैसे लेंगे। तो ये रीज़न हो सकता है मेरे हिसाब से कि इसलिए जो होंगे ये लोग क्या किए होंगे कि VACANCY INCREASE कर दिए होंगे और जितने भी कैंडिडेट हैं उन सबको ले लिए होंगे इसमें, ठीक है। ये तो एक रीज़न हो गया। एक रीज़न और है, देखिए इस बार जो है ट्वेंटी एट नंबर एक्स का कट ऑफ गया है, एक्स का जो कट ऑफ है twenty eight number P S L cut off और फेज सेकंड कट ऑफ दोनों सेम गया है, ठीक है। इसमें एक नंबर भी INCREASE नहीं हुआ है पीएसएल में। अगर मान लीजिए वो लोग ऐसा तो कर नहीं सकते हैं कि डायरेक्टली जो है एक्स के लिए दस या ग्यारह नंबर बढ़ा दें, इनरोलमेंट लिस्ट जब लाएँ वो लोग तो ऐसा तो करेंगे नहीं कि एक्स का जो कट ऑफ है मान लीजिए ट्वेंटी एट है तो उसका इनरोलमेंट का कट ऑफ थर्टी एट हो जाएगा, ऐसा तो करेंगे नहीं, इतना तो कट ऑफ हाई जाएगा नहीं। अगर उन लोगों को निकालना ही था बच्चों को तो फेज सेकेंड जो पीएसएल लिस्ट आया था, पीएसएल लिस्ट पीएसएल लिस्ट आया था ना, पीएसएल लिस्ट आया था, उसमें ही जो है ए, एक या दो नंबर इंक्रीज करके, मान लीजिए एक या दो नंबर इंक्रीज करके कुछ बच्चों को निकाल सकते थे वो लोग, ठीक है, कुछ बच्चों को जो है आउट कर सकते थे पीएसएल लिस्ट में ही, लेकिन उन्होंने जो है एक भी बच्चों को आउट नहीं किया है। इसका मतलब मेन मेन रीजन यही है कि VACANCY INCREASE हुआ है, VACANCY क्या हुआ है, इंक्रीज हुआ है, ठीक है, VACANCY INCREASE हुआ है और सबके सब कैंडिडेट को वो लोग लेना चाहते हैं, इसलिए जो है पीएसएल लिस्ट में सबका नाम आया है। नहीं तो उन लोगों का जो VACANCY होता है, देखिए हर बार जो VACANCY पैंतीस सौ VACANCY होता है, ठीक है, पैंतीस सौ VACANCY हर बार होता है, तो इस बार भी उतनी ही VACANCY होगी। और फेज सेकेंड में जितने बच्चे क्लियर किए होंगे फेज सेकेंड, वो लोग फिक्स्ड कैंडिडेट को फेज सेकंड क्लियर कराते हैं। मतलब इतने कैंडिडेट को, मान लीजिए चार हज़ार कैंडिडेट को उन लोगों को कराना है क्लियर, तो चार हज़ार कैंडिडेट को ही लेंगे वो लोग, ठीक है, उससे अधिक नहीं लेंगे। तो अगर वो मान लीजिए फेज सेकंड में, फेज सेकंड जितने बच्चे क्लियर किए होंगे, मान लीजिए चार हज़ार कैंडिडेट हैं वो, ठीक है, चार हज़ार कैंडिडेट हैं, अगर उन, अगर उन लोगों को पिछली बार भी, अगर पिछली बार भी इतने ही लिए होंगे, तो पिछली बार भी तो वो लोग नंबर इंक्रीज किए थे ना, पीएसएल लिस्ट में भी कुछ ना कुछ नंबर इंक्रीज किए थे, तभी कुछ ना कुछ कैंडिडेट इसमें से हटे होंगे, तो इस बार क्यों नहीं किए? मेरा क्वेश्चन ये है कि इस बार क्यों नहीं किए हैं पीएसएल में एक भी नंबर, एक भी नंबर इंक्रीज? करना होता तो कर सकते थे वो लोग, कुछ बच्चों को निकाल सकते थे, क्योंकि पीएसएल में, पीएसएल में जो है, पीएसएल में मान लीजिए एक या दो नंबर इंक्रीज कर देते, ठीक है, ट्वेंटी एट है तो थर्टी पे मान लीजिए पीएसएल बन जाता, ठीक है। अब इनरोलमेंट लिस्ट आता मान लीजिए तो दो या तीन नंबर उसमें बढ़ जाता, तैंतीस नंबर जो है आप लोग का पूरा का पूरा कट ऑफ जाता है। लेकिन अगर इंक्रीज ही नहीं हुआ है पीएसएल में एक भी नंबर, इसका मतलब कि इनरोलमेंट में भी जो है बहुत ही कम नंबर इंक्रीज होगा या इंक्रीज ही नहीं होगा, क्योंकि डायरेक्टली जो है अगर ट्वेंटी एट है तो थर्टी एट तो कर नहीं देंगे वो लोग कट ऑफ अपना, ट्वेंटी एट से सीधे थर्टी एट, थर्टी एट पर तो आएंगे नहीं, या थर्टी थ्री जो है वाई का फोर्टी थ्री तो आएंगे नहीं उस पर, इतना ज़्यादा हाई कट ऑफ तो जाएगा नहीं। इसका बेसिकली सर मेन रीजन यही है उन लोगों का पीएसएल, पीएसएल में एक भी बच्चों को निकालने का यही मेन रीजन है कि वो लोग चाहते हैं कि सबके सब बच्चों को जो है इस बार ज्वाइनिंग में बुलाया जाए, ठीक है। तो ये बेसिकली सबसे बड़ा रीज़न था मेरे हिसाब से। आप लोग के माइंड में जितने भी डाउट होंगे, जो बच्चे जो हैं अपने लास्ट में होंगे, जो कि मतलब बोलते हैं ना जिसका twenty eight, twenty nine number या थर्टी नंबर होगा, वो लोग डाउट में होंगे। तो आप लोग डाउट में मत रहिए, आप लोग जो है अपने आप को खुश रखिए, मोटिवेट रखिए कि आप लोग का भी आ सकता है ज्वाइन लेटर। कैसे आ सकता है मैंने बता दिया कैसे आ सकता है, ठीक है। अब आते हैं सबसे मेन क्वेश्चन जो है हम लोग का, AIRFORCE का EXAM DATE, ठीक है। AIRFORCE का EXAM DATE के रिगार्डिंग जो है वो जून के फर्स्ट वीक में जो है आप लोग, आप लोग के पास नोटिफिकेशन पहुंचने वाला है। तो आप लोग जो है चार दिन का वेट कीजिए, चार से पाँच दिन का वेट कीजिए। मुझे लग रहा है कि इस वीक में जो है अगर पोस्टपोन होता है, मान लीजिए अगले वीक में या लास्ट वीक ऑफ जून में पोस्टपोन होता है, तो उसके बाद जो है लास्ट वीक ऑफ जून में आप लोगों को पक्का से पक्का आप लोगों को जो है डेट मिल जाएगा, AIRFORCE के EXAM DATE पक्का गारंटीड मिल जाएगा। क्योंकि जितने भी ट्रेन्स हैं, आप लोग, आप लोग न्यूज़ सुनते होंगे तो देखे होंगे, जितनी भी ट्रेन है, कुछ ट्रेनें जो हैं हर जगह से कुछ ना कुछ ट्रेन को खोले गया है, ट्रेन जो है स्टार्ट हो चुके हैं। तो अगर ट्रेन स्टार्ट हो चुके हैं तो एग्जाम भी ले सकते हैं, एग्जाम भी करना कराया जा सकता है। जैसे सारे के सारे कार्य हो रहे हैं, जितने भी, जितने भी सरकारी काम हो रहे हैं, जितने भी सरकारी काम हो रहे हैं वो, वो उसी तरह जो है AIRFORCE का एग्जाम भी हो सकता है। क्योंकि सारे के सारे जितने भी इंपॉर्टेंट एग्जाम्स थे, जैसे कि S S C C H L हो गया, सी एच एस एल हो गया, और जितने भी कॉलेज के एडमिशन फॉर्म हो गया, जी सब कुछ जो है अब तो स्टार्ट होने वाला है। जुलाई में जो है सबका सब स्टार्ट होने वाला है। क्लास टेंथ का एग्जाम होने वाला है, ट्वेल्थ का एग्जाम होने वाला है। तो इस तरीके से मैं बोल रहा हूँ कि आप लोगों का जो है जुलाई में, मुझे जुलाई एंड में जो आप लोग का एग्जाम जरूर से जरूर कंडक्ट कराया जाएगा मेरे हिसाब से, ठीक है। अब आते हैं कुछ मेरे पास रोचक तथ्य हैं आर्मी के रिगार्डिंग, इसको पढ़ते हैं हम लोग, आपको मोटिवेट करेगा ये चीज़ें। दूसरे सरकारी संगठनों की तुलना में इंडियन आर्म्ड फोर्सेस में जाति या धर्म के आधार पर मिलने वाली आरक्षण की व्यवस्था नहीं है। मतलब हमारे हमारे यहाँ जो है, हमारे यहाँ जो आर्म्ड फोर्सेस हैं, जैसे एयरफोर्स, नेवी और आर्मी हो गया, उसमें जो है जाति के आधार पर जो है जॉब नहीं मिलता है। पहली बात तो ये बहुत ही अच्छी बात है ये। दूसरी है कि भारत सैनिक सबसे ऊंची और पर्वतीय युद्ध युद्धों के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है। मतलब अगर पर्वत पे लड़ाई हो रहा है ऊंचे के लिए तो हमारी इंडियन आर्मी जो है सबसे ताकतवर मानी जाती है। इंडियन एयर आर्मी हो गया, चाहे AIRFORCE हो गया, चाहे नेवी हो गया, ठीक है। तीसरा पॉइंट है कि 1776 में कोलकाता में ईस्ट इंडिया कंपनी के सरकार के दौरान इंडियन आर्मी का गठन हुआ था। तो ये क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में, इसलिए मैंने ले लिया है और आपको मोटिवेट रखा गया इस सब बात है, ठीक है। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो, थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। ऐसी वीडियो को वॉच करते रहिए। धन्यवाद।